समय पहले की बात है वीरवरा नाम का एक लड़का था जो एक समुद्री जहाज पर काम किया करता था उसकी एक समुद्री यात्रा के दोरान एक बहुत ही तेज गतिक के तुफान ने उसके जहाज को नश्ट कर दिया सब कुछ बिखर गया अगली सुबा बेहोश वीरवरा की आखे खुली तो वो अपने आपको एक अंजान टापू पर पड़ा पाया यह मैं कहां आ गया कोई है कोई है कोई है कोई है बहुत दूर तक चलने के बाद वीरवरा को आखिर एक शहर मिल गी गया लोग मिल गए कहां चले गए यहां के लोग कोई दिखी नहीं रहा महराज की जय हो महराज की जय हो यह टापू दिखने में चाहे जितना भी खुबसूरत क्यों न हो यहां के नियम मूतने ही भी चित रहें यहां के नियम के अनुसार जो भी आदमी यहां बहकर या भटक कर आता है उसे वो अपना नया राजा बना लेते हैं और जीवन भर के लिए पुराने राजा को विराने टापू पर भीज दिया जाता है जिसने राजा रहकर यहां की सेवा की उसको जीवन भर के लिए विराने में रहना पड़ेगा यह तो सच मुच मिचित्र है वैसे फिल्हाल यहां के राजा कौन है? मैं वीरवरा को अब बात समझ में आई कि वो आदमी इतना उदाज क्यों था क्योंकि अब राजमहल छोड़ उस विरान टापू पर जाने की बारी उस बुज़र्ग व्यक्ति की थी टापू के नियम के अनुसार अगले ही पल वीरवरा महाराज वीरवरा बन चुका था उसकी सूज बूज और दयालू स्वाभाव के कारण लोग उससे बहुत प्यार करते मगर इस बीच एक बात थी जो वीरवरा के मन को हमेशा परिशान करती रहती थी और वो थी एक दिन कोई और राजा बन कर आएगा और उस दिन उसे भी विरान टापू पर जाना पड़ेगा और इससे छुटकारा पाने के लिए महाराज वीरवरा को एक योजना सूजी सैनिको बरसात के मौसम में समुद्र किनारे रह रहे लोगों का घर अकसर बह जाता है इसलिए मेरा आदेश है कि वीरान टापू के कुछ हिस्सों को अपने नगर की तरह ही विकसित कर दिया जाए जिसमें घर दुकान सडक सारी सुविधाएं हो वीरान टापू को मगर महाराज वहां तो केवल यहां से विदा किये गए राजा को रहना होता यह मेरा सुजाव नहीं आदेश है महाराज वीरवरा के आदेश से वीरान टापू के कुछ हिस्से के घने जंगल को काट कर उसको विकसित करने का काम शुरू हुआ अब वीरान टापू वीरान नहीं रह गया था और जब विरान नहीं रह गया था तो फिर किसी नए राजा के आज आने के बाद भी वीरवरा को वहाँ जाकर रहने में चिन तक इस बात की होती है इस प्रकार से उसकी यह योजना तो काम कर गई और वो निश्चिन थोकर राजपाट चलाने लगा तभी एक दिन महराज, महराज महराज, बहुत दूर एक बड़े से जहाज के डूबने की खबर आई है माफ कीजिये महराज, मगर ऐसा जब भी होता है तब कोई ना कोई बहकर यहां आता है जिसका मतलब है इसका मतलब तुम्हारा नया राजा आने वाला है जी महराज, और इससे भी दुख की ये बात है कि उस डूबे जहाज पर हमारे दुश्मन का जहंडा लगा था जिसकी हमारे टापू पे कब से रजर है और हमारे टापू के नियम के अनुसार उनका कोई भी आदमी यहां आ गया तो हमें उसको यहां का राजा बनाना पड़ेगा इस खबर को सुनकर टापू के लोग सोच में पड़ गए साथ ही बड़े उदास भी हो गए क्योंकि वो लोग महराज वीरवरा से बहुत प्यार करने लग गए थे पैसे प्यार और सने तो वीरवरा को भी उनसे हो गया था इसलिए कोई बाहर वाला आकर उनके साथ कुछ गलत ना कर दे इसके लिए उसने एक उपाय सोचा तुम लोगों को अपने राजा को बदलना ही होगा तुम चाहो या ना चाहो तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि तुम लोग जिसे चाहो उसे अपना राजा चुनो ये कैसे हो सकता है महराज नियम के अनुसार भूला भट का आदमी हमारा राजा होगा अब भूला भट का आदमी हमारी पसंद का कैसे हो सकता है अभी राजा हम है और राजा नियम बना भी सकता है और बदल भी सकता है हर अजनबी अच्छा नहीं होता और अपना राज किसी अजनबिया दुश्मन के हाथो देना बुद्धी मानी नहीं हाँ हाँ महराज सही कह रहे मगर इसमें हम कर भी क्या सकते है महराज करना तुम्हे नहीं हमें है यहां की प्रजा की भलाई को देखते हुए हम ये नियम का प्रस्ताव रखते हैं कि आप लोग खुद अपने बीच का कोई राजा चुनिए मगर हमारे बीच के राजा से हमें भेदभाव का खत्रा है इसलिए हम बाहर का राजा चुनते आए हैं इसका उपाई भी है हमारे पास अगर वो राजा आपकी उमीदों पर खरा ना उत्रे ये भेदभाव करें तो राज्य के कुछ मुख्य सदस्यों के पास राजा को तुरंथ हटाने का अधिकार भी होगा ये तो आपने बड़ी अच्छी बात की हम सब आपके विचार से सहमत है वैसे महराज अगर ऐसी बात है तो आप ही क्यों नहीं सदे के लिए हमारे राजा बन जाते हैं नहीं मित्र मेरे यहां से विदा लेने का समय आ गया है अब तुभे अपना राजा चुन्ने की बारी है